हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में बात करते हैं जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है उसको कैसे इम्प्रूव किया जाए और कौन से घरेलू उपाय अपनाए जाएं ताकि इंटेस्टाइन और उससे जुड़े हुए अंगों का काम आसान हो सके और समस्याएं उत्पन्न हो सकें। तो देखिए, जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें स्टमक आता है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन और फाइनली रेक्टम। तो जो कुछ भी हम लोग फूड सप्लीमेंट खाते हैं उसमें शरीर के लिए अधिकतर लाभदायक होते हैं, लेकिन मेटाबॉलिक प्रोसेस के फलस्वरूप कुछ हार्मफुल वेस्ट मटेरियल भी बन जाते हैं। मेटाबॉलिज्म का रिजल्ट हार्मफुल वेस्ट मटेरियल बन जाते हैं और वही हार्मफुल वेस्ट मटेरियल अगर एब्जॉर्ब होने लगते हैं इंटेस्टाइन से, जिसको हिंदी में संग्रहणी भी बोलते हैं, अगर उससे एब्जॉर्ब होने लगते हैं तो कई समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो इन्हीं सब समस्याओं के निजात के लिए होम्योपैथी में कई अच्छी मेडिसिन हैं, लेकिन होम्योपैथी मेडिसिन के इतर कुछ घरेलू उपाय भी हो सकते हैं। घरेलू उपाय की अगर बात करें तो बहुत काम की चीज़ है इसबगोल। इसबगोल के भूसे अगर आप यूज़ करते हैं तो क्या फ़ायदा हो सकता है और कैसे इसको यूज़ किया जाए, पूरी बात समझते हैं। तो देखिए, जो इसबगोल है ये फाइसेलियम हस्क है, यानी एक तरह से भूसी है। पूरा नाम ही है इसबगोल की भूसी। आता किससे है? Derived from seed of plant Plantago. Plantago एक प्लांट है, होम्योपैथी में इससे बनी हुई मेडिसिन है प्लेंटेगो, जो दांत दर्द उर्द के लिए बहुत अच्छा काम करती है। तो देखिए, जो दांत है वो एक तरह से समझा जाए तो जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसका सहायक पार्ट है। तो होम्योपैथी में मेडिसिन है प्लेंटेगो, उसी प्लेंटेगो के हस्क से, भूसी से बनी हुई है इसबगोल की भूसी। तो होम्योपैथी में जो प्लेंटेगो है वो भी काम का है, दांत दर्द, दांत के जो कैविटी बनना, पेन, इन सब के लिए बहुत अच्छा काम करता है। और उसी का जो हस्क है वो है इसबगोल। तो derive from seed of plant Plantago, Sanskrit में अस्पघोल बोलते हैं इसको, संस्कृत के टर्म में इसको बोलते हैं अस्पघोल। इसका मतलब होता है हार्स पावर, घोड़े की शक्ति। यानी घोड़े जैसे अगर आप शक्ति चाहते हैं तो जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है उसको सफाई करना ज़रूरी है टाइम टाइम पर। तो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट अगर क्लीन है तो कई बीमारियां, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया, पाइल्स, बवासीर, ये सब समस्याएं नहीं होंगी। फिशर्स और कोलेस्ट्रॉल के एब्जॉर्प्शन को भी कम करता है। तो इस तरह से काफ़ी काम का है इसबगोल, तो आप इसको ज़रूर यूज़ करें।
इसबगोल जो होता है ना, फाइबर है, इसबगोल का जो फाइबर है उसमें 70 परसेंट सॉल्युबल होते हैं, 30 परसेंट इनसॉल्युबल। जो इसबगोल की भूसी होती है उसमें कुछ सॉल्युबल फाइबर हैं लगभग 70 परसेंट और कुछ इनसॉल्युबल फाइबर हैं। यानी यूँ समझ लीजिए कि जो फाइबर हैं शरीर को किसी भी तरीके से नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। दिक्कत क्या होती है कि जो हम लोग फूड सप्लीमेंट लेते हैं, ख़ास तौर से जो फास्ट फूड यूज़ करते हैं, उनमें फाइबर की कमी होती है और फाइबर की कमी होने से कई बीमारियां उत्पन्न होने लगती हैं, इसलिए कि मेटाबॉलिज्म ठीक से संतुलित तरीके से नहीं चलती रहती है। तो आप इसबगोल में यूज़ करके उसका जो फाइबर है उसका हेल्प ले सकते हैं हेल्थ को इम्प्रूव करने में। तो isabgol cause stool to soften and expand, as a result gut movement improved. कुछ लोग बोलते हैं कि उनका पेट साफ नहीं होता है, कब्ज़ बनी रहती है। तो कब्ज़ बने रहना, पेट साफ होना दोनों एक ही बात है। और इसका जो रिजल्ट क्यों होता होगा ऐसा कि जो बॉवेल है, जो इंटेस्टाइन है, उसका जो मूवमेंट है वो उतनी मात्रा में नहीं हो पाता है। जैसे मान लीजिए कि ये इंटेस्टाइन है इस तरह से ऐसे, ठीक है, तो इसमें से स्टूल इस तरफ से ऐसे जाना चाहिए इसको, यानी इसमें इस तरह से पेरिस्टाल्टिक मोशन होता रहता है तो स्टूल आगे जाता है। अगर गट का जो मूवमेंट है अगर वो इफिशियंट नहीं है तो कुछ स्टूल इसमें रुक जाएगा, और कुछ स्टूल अगर रुक जाएगा तो वही क्या क्रिएट करेगा, कॉन्स्टिपेशन। क्या उत्पन्न करेगा, कॉन्स्टिपेशन। और कॉन्स्टिपेशन से जो फूड जो कंटेंट है वो सड़ने लगेगा। जब सड़ने लगेगा स्टूल सड़ने लगेगा तो गैस बनेगी, और यही गैस अगर काफ़ी देर तक बनने लगी, बनती रही तो पाइल्स यानी बवासीर जैसी समस्या उत्पन्न हो सकती है, बवासीर, फिशर जैसी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। तो अगर आपको constipation, diarrhoea, fissure, haemorrhoids, piles इन सब से बचना है, इंक्लूडिंग कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड्स जो बढ़ा हुआ है, इन सब से अगर बचना है तो आपको यूज़ करना पड़ेगा इसबगोल की भूसी। तो और काम क्या है, prevent absorption of cholesterol from intestine. जो इंटेस्टाइन है ना उससे कोलेस्ट्रॉल के एब्जॉर्प्शन को भी कम करता है, रोकता है, एक्सेस मात्रा में एब्जॉर्ब नहीं होने देता कोलेस्ट्रॉल। तो देखिए जो पूरी गट है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन है, लार्ज इंटेस्टाइन, उसकी सफाई भी करेगा, कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड्स के एब्जॉर्प्शन को भी कम करेगा। तो जिनका भी ट्राइग्लिसराइड्स कोलेस्ट्रॉल बढ़ा रहता है उन सब के लिए ये भी यूज़ करना पड़ेगा। यूज़ कैसे करें, सिंपल सा तरीका है। आप इसबगोल की भूसी ले लीजिए, वार्म वाटर और लेमन जूस, इसबगोल की भूसी एक से दो चम्मच या दो चम्मच, उसको एक कप गुनगुने पानी में मिला लीजिए और उसमें थोड़ा सा नींबू मिला के अगर आप सुबह पीते हैं, सुबह खाली पेट पीते हैं तो आपका जो वज़न है वो कम होगा ना। तो मोटापा कम करने के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो सुबह ऐसे यूज़ करें, एक कप गुनगुना पानी लें, उसमें दो चम्मच इसबगोल की भूसी डालें और थोड़ा सा लेमन जूस, तो इससे वज़न कम होगा। सुबह खाली पेट लेना है। और दूसरा तरीका शाम को लेना है, इसबगोल प्लस वार्म वाटर, गुनगुना पानी लीजिए और गुनगुना पानी ले सकते हैं या फिर मिल्क, दूध ले लीजिए और उसको मिला दीजिए। मिलाने के बाद उसको रात सोने से पहले पी जाइए। तो remove toxin from intestine, intestine से पूरे टॉक्सिन को बाहर निकालेगा। तो देखिए, जैसे लीवर की सफाई करने के लिए चिलिडोनियम है, मैरिका है, हाइड्रेस्टिस है, ये सब यूज़ करते हैं। उसी तरीके से इंटेस्टाइन की भी सफाई ज़रूरी है, अन्यथा टॉक्सिन बॉडी के अंदर आएंगे। एक टाइम ऑप्टिमम कंसंट्रेशन जब टॉक्सिन का आ जाता है तो बीमारी उत्पन्न हो जाती है। थोड़े कंसंट्रेशन पर बीमारियां उत्पन्न नहीं होती हैं। तो जैसे आप दीपावली दशहरे पर घर की सफाई करना ज़रूरी होता है, उसी तरीके से कुछ टाइम के इंटरवल में दो चार महीने में आंतों की भी सफाई करना ज़रूरी होता है। तो आंत की सफाई करने के लिए, कोलेस्ट्रॉल से बचने के लिए, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया, डिसेंट्री, फिशर्स और हेमोराइड्स, पाइल्स, इन सब से बचने के लिए आप इसबगोल की भूसी ज़रूर यूज़ करें, बहुत फ़ायदेमंद है। तीन से चार दिन में उसका इफेक्ट अच्छे से दिखने लगेगा। कुछ करना नहीं है, बस आप एक कप गुनगुना पानी लीजिए, उसमें दो चम्मच मिला दीजिए, मिलाने के बाद घोल दीजिए, घोलने के बाद पी जाइए उसको, बस दैट्स ऑल. तो इस तरह से आप एक काम की बात समझें, जानकारी समझ में आई तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नए ऑथेंटिक वीडियो आपको मिलते रहें और आपकी जानकारी बढ़ती रहे। तो आपने पूरा वीडियो देखा, थैंक यू.